कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कर दोनर मंत्रा लें के नए मंत्री सिमान जी किसिन रिडी जी और उनके साथ मोस बैठे हैं सिमान बियल वर्मा जी यह परिशे भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है साथियों करोना से आप सभी किस प्रकार से इनोवेटिव आइडियाज के साथ अब जाए इस प्रकार किया है इसका विस्तार से आपने क्या आप लोग अब लोग इस पुरा देश विशेंस करके हमारे हिल्थ लोग अ हर अ हर किसे ने अपके अपनी जिम्मवाद निभाने के लिए गत डेड़ साल से लगातार परिश्रम किया है नौर्थ इसकी भावगलिक चुनावतियों के बाउपूर इस्टिंग और ट्रिट्मेंट से लेकर वेक्सिनेशन का इंफास्तेक्तिर तयार किया है अब बिशेश दुटे आग्मने देखा गो इसकुष्ण आग्या है अब आग्यों के लिए सब्स्टिंगे साथ देश्टिंग और परिश्रम के लिए नियुक्ता इत्राइए अब आग्यों के लिए जो अमारे अग्यों को बहुत बढ़ाई देता हूं क्योंकि वेक्सिनेशन में वेक्सिन का इतना महत्व है है और उसको इस प्रकार से तुनी तरह से हैंडल कि इसलिए मैं आपके सभी काम करने वाले सांथों को बढ़ाई देता हूं और जिन चांद राज्यों में अभी कमी मैंसों को रही है वहां पर भी बहुत अच्छे दर्श से इस काम को ठिया जाएगा यह सब्सक्राइब परिश्वास हैं सब्सक्राइब परिशिती से हम सब भली भाति परिशित हैं कोवीड की दूसरी लहर के दोरां अलग-अलग सरकारों द्वारा मिलकर जो सामोई प्रियास किये और उसका परिड़ाम परिदी था लेकिन नौर्थ इसके को एंजिले ऐसे हैं जहां संक्रमण के मामलों में बढ़ोत्री दर्ज की आए इन संकेतों को हमें पकड़ना होगा है हमें और संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए हमें माइक्रो लेवल पर मुर्स सक्ट कदा उठाने हुए और अभी हमनताजी बता रहे हैं कि उन्हां नहीं लोकडाउन का रास्ता नहीं चुना डू एप क्डू का राजता चुना से अधिक माइक्स का इसके मां रिस्पोंसिबिल्टिटिग रह से आ हैं पूसा है उसे पूछ सकते हैं कैसे अच्छा हुआ इसलिए इतना जो लगाएंगे हम इस परितिती से जल्दी बहाराएंगे और देट साल में जो हमें दिले हैं जो बेस प्रक्टिसीज हमने देखी है हमें उसका भी पूरा इस्तमाल करना होगा देश के अलग अलग राच्चों ने भी नए नए इन्वेटिव तरीके चुनाएं आपके राच्च में भी कुछ जीने होंगे कुछ गाउं होंगे कुछ अफसर होंगे जिन्नोंने बड़े इन्वेटिव तरीके से इन चीजों को हैंडल किया होगा यह बेस प्रक्टिसीज को अडेंटिफाइक करके उसको जितना ज्यादा हम प्रचारित करेंगे हमें सुवीदा होगी साथ कि हमें कोरोना वायरस के हर वेरियंट पर भी नजर रखने होगी क्योंकि यह बिल्कुल बहुरुक्या है बार बार अपने रंग रुप बदल देता है और उसके कारण हमारी लिए भी चुनोजिया खड़ी खड़ी होगी और इसलिए हमें हर वेरियंट पर बारिकी से नजर रखने होगी है लुटेशन के बाद यह परेशान करने वाला होगा इस बारे में एकपर्ट लगातार स्टड़ी कर रहे हैं पूरी टीम हर बड़लाव पर नजर कर रही है ऐसे पर प्रिवेंशन अप्रिक पे यह बहुत जरूरी है इन दोनों से जुड़े उपायों पर ही हमें हमारी फूरी क्सम्ने पाले हैं पूरा फोकस इनी चीज़ों पर और पारा हाँ वो भूब हमार्ष की तुरी मास्क्र और पैसिने नवे सामने प्रियों पर्याइं अरिया अरे देट सांग से अलबहूर से धीना है अ वहीं टेस्टिंग ट्रैकिंग और ट्रिक्पेंट इसकी जो हमारी रण देती है जो हमारे इंफासिक्टर है वो अगर बहतर होगा तो ज्यादा से ज्यादा जीवन बचाने में हम सफ़ल रहेगे कि यह पूरी दुनिया के अनुगवों से प्रमाणित हो चुखा और इसलिए हमें हर नागरिक को रोना बचाव के लिए बने नियमों का पानंतर निट लिए निरंतर तोच्छाइब करते हैं आप समाज के इसकी सुझाइडी के लोग हो धार्वेश समाज के जिवन जागे मु प्रियास के लिए साही है कि कोरोना की वज़त से तुरियम त्यापार खानोबार यह बहुत प्रभावित हुआ है लेकिन आज मैं बहुत जोड़ देकर कहूंगा कि हिल स्टेशन में मार्केट में मार्केट में बीना वास्क पहले बीना प्रकॉपल कांब्स किये जिना कि हारी भीड़ का उपड़ना बाइस बनता हुए चिंटा कभी है एक जित नहीं है कई बात हमें तर्क सुनते हैं को लोगों को समझाना जरूरी है कि तीसरी लहर अपने आप नहीं आएगी कि तीसरी लहर के क्या तैहरी की तीसरी लहर के लिए आप क्या करें कि आज सवाल यह होना चाहिए हमारे मन में की तीसरी लहर को आने से कैसे रोपना है कि हमारे फोटों को फुस्ति से कैसे अमल करें कि अगर और एक प्रोन ऐसी तुए है वह आपने आपने आदि को जांकर के लिए तो आप और इसलिए हम अगर इन चीजों को आपकर साथवाने करेंगे तो इसलिल हर को ही रोक पाएगे आने के बाद कहा करेंगों एक विश है लेकिन आते हुए रोकना यह प्रमुपिश है और इसके लिए हमारे नागरिकों में सजपता सतर्पता प्रोटोकॉल का पालन इस पर हम ने थोड़ा सा भी कॉंप्रोबाइज नहीं करना है और एक्सपर्ट भी बार बार यह चेतामनी दे रहे हैं कि असावधानी लापरवाई भीड़भार ऐसे कारणों से कोरोना संक्रमन में भारी उचाला सकता है और इसलिए यह जरूरी है कि हर स्टर पर हर कदम गंबिर्ता के साथ उठाए जाए अधिक भीड़ वाले जो आयोजन रूख सकते हैं उनको हमें रोकने का प्रयास करना चाहिए साथ योग केंदर सरकार द्वारा चलाए जा रहे हैं सबको वैक्सिन मुप्त वैक्सिन अभ्यान की नौर्टिस्ट में भी उतनी ही एहमियत है तीसरी लहर से मुकामले के लिए हमें वैक्सिनेशन की प्रक्रिया तेज़ करते रहना है हमें वैक्सिनेशन से जुड़े ब्रह्म को दूर करने के लिए सामाजिक सांस्कृतिक धार्मिक साइक्षणिक जितने भी लोग हैं जितने भी सेलिब्रिटीज हैं सब को हमने जोड़ना है हरे के मुझ से इस बात को नीचे प्रतारिक करना है और लोगों को मुबिलाइज भी करना है अभी नौर्थ इसके कुछ राज्यों में टीकाकरों को लेकर सरानिय काम हुआ है मैंने प्रारम में भी कहां जहां कोरोना का संक्रमन फैलने का खत्रा जादा है वहां वैक्सिनेशन पर और भी बल दिया जाए साथियों हमें टेस्टिंग और ट्रिक्मेंट से जुड़े इन्फासेक्टर में सुधार करते हुए आगे चलना है इसके लिए हाली में केबिनेट ने 23,000 करोड रुपिये भारत सरकार ने 23,000 करोड रुपिये का एक नया पैकेज भी स्विकृत किया है नौर्थ इसके हर राज्य को इस पैकेज से अपने हेल्थ इंफासेक्टर को बजबूत करने में बहुत मदद मिलेगी इस पैकेज से नौर्थ इसमें टेस्टिंग, डायनिस्टिक, जीनॉम सिक्वेंसिंग इसको बहुत बढ़ावा मिलेगा जहां केज बढ़ रहे हैं, वहाँ पुरंत आईस्यू बेड कैपरसेटी बढ़ाने भी इससे मदद मिलेगी विशेश रुप से हमें ऑक्सीजन पर पीडियाट्रिक कैर से जुड़े इंफासेक्टर के निर्मार के लिए तेजी से काम करना होगा पीएम कैस के माद्यम से देश भर में सेक्ड़ो नए ऑक्सीजन प्लांट्स लगाए जा रहे हैं और मुझे खुशी हुई आप सभी मुख्यमंत्रियों ने इस काम में जो तेजी से प्रगति हो रही है इसके लिए बहुत संतोष व्यक्त किया नौर्थ इसके लिए करीब डेड़ सो प्लांट्स विक्रूत हुए है मेरा आप सभी चाग रहे हैं कि जल्द से जल्द पूरे हो कहीं कोई बाधा ना आये इस पर भी एक दृष्टी रखे और इसके लिए आवर्शेक जो मेंट पावर है स्कील मेंट पावर है उसको भी तुरंट साथ साथ तैयार कर लीजिए ताकि बाध में जाकर के वो दिक्कर ना है नौर्थ इसकी भावगलिक स्थिति को देखते हुए अस्थाई अस्पताल बनाना भी बहुत जरूरी है एक और अहम विशह है जो से मैंने प्रारम में कहा और फिर भी एक बहुत लेकिया ट्रेंड मेंट पावर का जो आक्सिजन प्लांट लग रहे हैं जो आई सिउ वर्ड बन रहे हैं जो नई मशीने ब्लॉक्स तरके अस्पतालों तक पहुचाई जा रहे हैं उनको सुचार रूप से चलाने के लिए ट्रेंड मेंट पावर भी आवशक है इससे जुड़ी जो भी मदद आपको चाहिए केंद्र सरकार वो उपलब्द कराएगी साथियों आज हम पूरे देश में 20 लाज से अधिक टेस्ट प्रतिदिन करने की एक संता तक पहुँच चुके नौर्ट इसके हर जीले में विशेश रूप से अधिक प्रभाविज जीलों में टेस्टिंग इंफ्रास्रक्टर को प्रत्विक्ता के आधार पर बढ़ाना होगा यही नहीं रेंडम टेस्टिंग के साथ साथ हम क्लस्टर वाले ब्लॉक में एग्रेसिव टेस्टिंग करें इसको लेकर भी हमें जरूरी कदम उठाने चाहिए मुझे पुरा विश्वास है कि हम सब के सामोहित प्रयासों से देश की जनता के सहीयोग से हम कोरोना संक्रमन को सीमित रखने में जरूर सफल होंगे मैं फिर एक बार आज विस्तार से नौर्टिस की चर्टा करके बहुत स्पेसिफिक विश्व पर हम चर्टा कर पाएं मुझे विश्वास है कि इन चीजों से आने वाले दिनों में नौर्टिस में जो थोड़ी बढ़ोतरी दिख रही है उसको तुरंद रोकने में हमारी पूरी टीम काम करेगी और सफलता मिलेगी एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और मेरी आपको